हाँ जी दोस्तों, क्या हालचाल? तो सबका स्वागत है फिर Wings ek Udaan के इस यूट्यूब चैनल में। आज ये फिफ्थ वीडियो रहेगी हिस्ट्री के MCQs पे। I hope आपको बहुत पसंद आ रहा है, कमेंट्स भी मुझे बहुत अच्छे मिल रहे हैं। तो आज भी बहुत इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा जितना भी आपका इस हिस्ट्री को लेके है। कोशिश करूँगा मैं एक दो वीडियोज़ और लाने की। इसके बाद हम बड़े जल्दी बहुत इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं जो अभी तक किसी भी यूट्यूब चैनल में अच्छे से कवर नहीं हुए हैं तो उसको भी कवर करवाने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है दोस्तों, बोल रहा है कि एक अभिनव भारत एक सीक्रेट सोसाइटी थी। बेसिकली ये एक रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन थी, ठीक है, जो बेसिकली उस वक्त नाम इसको मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन भी देते थे इनको। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट हुई थी जिसमें एक अनु-, अनुशीलन ऑर्गेनाइजेशन भी थी, अभिनव भारत थी, उसके बाद एच एस आर ए आपको पता होगा। तो बोल रहे हैं ये जो अभिनव भारत सोसाइटी है इसको ऑर्गेनाइज किसने किया था, इसमें से कौन सा आंसर है? तो आंसर है दोस्तों वी डी सावरकर है, ठीक है। क्या नाम है? S A R V A R K A R. दोस्तों ये अभिनव भारत कहाँ स्टार्ट हुई थी? जगह थी महाराष्ट्र, ठीक है, कहाँ थी? महाराष्ट्र। इस सोसाइटी को ऑर्गेनाइज किसने करवाया था? वी डी सावरकर ने, ठीक है। और ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या था? ये बेसिकली क्या करते थे, जितने भी पॉलिटिकल ऑफिशियल्स होते थे ना, उनके असैसिनेशन करते थे ये, ठीक है। पॉलिटिकल ऑफिसर्स की असैसिनेशन में इनका मेन रोल प्ले होता था, ठीक है जी, याद रहेगा आपको। अब नेक्स्ट चलते, अब बोलते हैं ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बताओ, ठीक है, जो सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने स्टार्ट करी थी और वो लेटर ऑन जाके इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ 1886 में कलकत्ता में, याद रखना ये भी आपको साथ में बताता हूँ, कलकत्ता में जाके वो मर्ज हो गई। ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या था दोस्तों? ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का नाम था सी ऑप्शन, याद रखिएगा, उसका नाम है इंडियन एसोसिएशन, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको अगर बताऊं तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन भी आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, because it was started by, it was founded by grand old man of India. किसको बोलते थे grand old man of India? याद रखिएगा, grand old man of India बोलते थे दादा भाई नारोजी को। किसको बोलते थे? दादा भाई नारोजी को। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि the first Parsi to become the president of INC, तो याद रखिएगा दादा भाई नारोजी ही हैं, याद रहेगा। और दादा भाई नारोजी ही हैं जो 3 बार क्या बने हैं, प्रेसिडेंट बने हैं आईएनसी के। He founded which association? East India Association, ठीक है। और याद रखना ये इंग्लैंड में हाउस ऑफ कॉमन के पहले इंडियन मेंबर थे। याद रखना, इंग्लैंड में जो हाउस ऑफ कॉमन एक हाउस है ब्रिटिश पार्लियामेंट का, वहां पे ये क्या रहे हैं, मेंबर रह चुके हैं। उसके बाद याद रखिएगा आप, अब हम थोड़ा सा सुरेंद्र नाथ बनर्जी के बारे में पढ़ जाते हैं, जिनकी ऑर्गेनाइजेशन इंडियन एसोसिएशन ने लेटर ऑन मर्ज किया था किसके साथ, इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ। तो दोस्तों याद रखिएगा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने क्या क्लियर किया था, इंडियन सिविल सर्विसेज क्लियर की थी। याद रखिएगा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी को और क्या बुलाया जाता था, राष्ट्रगुरु बुलाया जाता था। क्या बुलाया जाता था, इनका दूसरा नाम क्या था, राष्ट्रगुरु भी इनको बुलाया जाता था। बहुत प्रोमिनेंट लीडर रहे हैं ये आईएनसी के। और सुरेंद्र नाथ बनर्जी बेसिकली कौन थे, मॉडरेटर थे। याद रखिएगा, मॉडरेट आइडियोलॉजी के साथ चलते थे एंड ही वॉज मॉडरेटर। और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ही वो मॉडरेटर है जिन्होंने स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट किया था। ठीक है, स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट किया था। और इनका ही एक न्यूज़पेपर है, जो न्यूज़पेपर ने स्वदेशी मूवमेंट को क्या किया था, बहुत ज़्यादा स्वदेशी मूवमेंट के थ्रू की कैंपेनिंग करी थी। उस न्यूज़पेपर का नाम है Bengali. He founded this newspaper, which one, Bengali. याद रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी की सुरेंद्रनाथ बनर्जी की ही ऑर्गेनाइजेशन जो थी इंडियन एसोसिएशन, वो लेटर ऑन जाके मर्ज हुई थी इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ। याद रहेगा जी। चले हम आगे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं। अब थर्ड क्वेश्चन दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट, वाईकॉम सत्याग्रह। तो इसमें बोला है कि आप बताएं कि who was the leader of Vaikom Satyagraha. तो दोस्तों पहले एक चीज पढ़ लेते हैं वाईकॉम के बारे में। तो आप याद रखना, Vaikom was a name of place. कहां पे? ट्रेवनकोर में। कहां थी ये जगह? ट्रेवनकोर। और ट्रेवनकोर अगर आज के टाइम पे अगर आप लोग लोकेट करोगे तो वो पड़ती है केरला में। कहां पड़ती है ट्रेवनकोर? केरला में। और उस वक्त ट्रेवनकोर क्या होती थी? ट्रेवनकोर बेसिकली प्रिंसली स्टेट थी। क्या थी? प्रिंसली स्टेट थी। और इसी ट्रेवनकोर में एक जगह थी वाईकॉम, जहां पे एक टेम्पल था जिसका नाम था शिव टेम्पल। ठीक है, जिसका क्या नाम था? शिव टेम्पल। अब इस शिव टेम्पल में प्रॉब्लम क्या था कि इस शिव टेम्पल में लोअर कास्ट पीपल को क्या मतलब जिनको हम अनटचेबल्स बोलते थे, they were not allowed to enter this temple. कौन सा टेम्पल? शिवा टेम्पल, जो कहां पे था? वाईकॉम में। तो मतलब अगर आपसे कोई पूछे कि वाईकॉम मूवमेंट कौन सी मूवमेंट थी, तो आप हमेशा बोलोगे it was temple entry movement. इसके अलावा वाईकॉम सत्याग्रह में और कौन सी चीजों को अनटचेबल्स की डिमांड को इंक्लूड किया गया, वो थी कि ना कि सिर्फ अनटचेबल्स को, लोअर कास्ट लोगों को, सोसाइटी को, उनको टेम्पल में अलाउ करते थे, बल्कि they were not allowed to walk on roads used by higher caste community.
तो मतलब इनको रोड पे भी अलाउ नहीं था वहां पे चलना। तो वायकॉम सत्याग्रह में क्या हुआ, फिर फाइनली कुछ लीडर्स, ठीक है, निकले, उन्हें एक कमेटी बनाई इसके खिलाफ लड़ने के लिए। उस कमेटी के चेयरमैन कौन थे, याद रखिएगा, के कलप्पन। मतलब इसका ऑप्शन क्या है, answer A, K Kelappan was the chairman of that committee, जिस कमेटी को बनाया गया था क्या करने के लिए, अनटचेबिलिटी को के खिलाफ लड़ने के लिए। तो इस कमेटी ने डिसाइड किया कि हम 1924 फरवरी 1924 में एक सत्याग्रह लॉन्च करेंगे, उसका नाम क्या रहेगा, केरला पर्यटनम। स्पेलिंग में बोल देता हूं, Kerala Paryatanam, P A R Y A T A N A M, ठीक है। केरला पर्यटनम क्या रहेगा, ये लॉन्च करेंगे ताकि हमें क्या मिल सके, एंट्री मिल सके किसमें, टेम्पल्स में, और रोड ओपन की जाए किसके लिए, अनटचेबल्स के लिए। तो फाइनली हुआ क्या कि twenty third, twenty third नवंबर 1925 को टेम्पल्स ओपन कर दिए गए। ट्रावनकोर के किंग ने टेम्पल ओपन कर दिए किसके लिए, अनटचेबल्स के लिए, और 1928 में रोड्स भी ओपन कर दी अनटचेबल्स के लिए। अब कौन-कौन से लीडर्स हैं जिनने वायकॉम सत्याग्रह को क्या किया था, सपोर्ट किया था, आप याद रखना उनका नाम था गांधी जी, महात्मा गांधी, श्री नारायण गुरु, बहुत बड़ा रोल प्ले हुआ इनका भी, इन्होंने सपोर्ट किया था, याद रखिएगा। These were the leaders who supported Vaikom Satyagraha. चले दोस्तों आगे, कोई टेंशन तो नहीं। अब बोलते हैं who among the following <clears throat> established, who among the following established Bahishkrit Hitakarini Sabha. तो दोस्तों याद रखिएगा इसका आंसर है भीमराव अंबेडकर। तो Bhimrao Ambedkar was the prominent leader जिन्होंने क्या किया है, इंडियन नेशनल कांग्रेस में, में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इंडियन नेशनल स्ट्रगल में। बी आर अंबेडकर के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। बी आर अंबेडकर पॉपुलरली किस नाम से जाना जाते थे? बाबा साहेब, याद रखिएगा। किस नाम से जाना जाते थे? बाबा साहेब। ये भी लोअर कास्ट कम्युनिटी से बिलोंग करते थे और बहुत सारे इन्होंने ऑपरेशंस देखे थे जो हायर कास्ट लोगों से इन्होंने फेस किए थे, ठीक है। और बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्या कहते हैं ये अपोज करते थे किसको, ये भी जो भी क्या कहते हैं डोमिनेशंस डिस्क्रिमिनेशंस होती थी किसके द्वारा, अपर कास्ट लोगों को लोअर कास्ट के ऊपर, ठीक है। इन्होंने क्या किया, बाबा साहेब ने ठीक है, लंदन स्कूल से इन्होंने इकोनॉमिक्स में पढ़ा हुआ है, वेरी इंटेलिजेंट, इंटेलेक्ट लेवल बहुत हाई। इन्होंने मैगजीन्स बहुत स्टार्ट करी थी, उन मैगजीन्स में एक का नाम है, याद रखना, मूक नायक। क्या नाम है? मूक नायक। और कौन सी मैगजीन थी? इक्वालिटी जनता, ये भी एक मैगजीन थी जो इन्होंने स्टार्ट करी थी। दो लिख लिए, मूक नायक और इक्वालिटी जनता। और तीसरी कौन सी थी? याद रखना, बहिष्कृत भारत, बहिष्कृत भारत, इसके बीच में एच आएगा, ठीक है, भारत। फिर इन्होंने लेटर ऑन क्या किया, एक पार्टी भी बनाई जिसके पार्टी का नाम इन्होंने रखा इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी। याद रखिएगा, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी किन्होंने बनाई? बी आर अंबेडकर ने, जो लेटर ऑन जिसको ट्रांसफॉर्म किया गया और क्या बनाया गया, इस पार्टी का नाम क्या रख दिया गया? शेड्यूल्ड, शेड्यूल्ड कास्ट फेडरेशन, ये किया गया। आपको अगर बी आर अंबेडकर के बारे में पता हो, he was the chairman of drafting committee, है ना। ड्राफ्टिंग कमेटी किसकी? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी थी, ठीक है। बी आर अंबेडकर को और किस नाम से जाना जाता है? मॉडर्न मनु के नाम से जाना जाता है, ठीक है। बी आर अंबेडकर को फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी बोला जाता है, ठीक है। और बी आर अंबेडकर जो हैं वो फर्स्ट लॉ मिनिस्टर भी रहे हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के, याद रहेगा, फर्स्ट लॉ मिनिस्टर भी रहे हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के। क्लियर है जी? चले हम आगे, कोई टेंशन तो नहीं? चलो जी, अब बोल रहे गणपति फेस्टिवल महाराष्ट्र में किसने स्टार्ट किया था, जो आज इंडिया, सिर्फ महाराष्ट्र नहीं पूरे इंडिया में मनाया जाता है। तो याद रखिएगा उसका जो आंसर है दैट इज बाल गंगाधर तिलक। क्या आंसर है जी? बाल गंगाधर तिलक के बारे में। तो बाल गंगाधर तिलक अगर आंसर है तो थोड़ा बाल गंगाधर तिलक के बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए बाल गंगाधर तिलक को क्या बोलते थे? He was also known as father, father of Indian unrest. क्या बोलते थे इनको? फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, याद रहेगा। बाल गंगाधर तिलक का और क्या नाम था? फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, याद रखें। इसके अलावा इनको क्या बुलाया जाता था? लोकमान्य तिलक, है ना। क्या बुलाया जाता था? ये बहुत सारे बच्चों को पता होगा, लोकमान्य तिलक भी इनको बुलाया जाता था। अच्छा, बाल गंगाधर तिलक ने फर्गसन कॉलेज भी स्टार्ट किया था, याद रखिएगा। कौन सा कॉलेज? फर्गसन कॉलेज, कहां पे? पुणे में।
ठीक है, 1890 में बाल गंगाधर तिलक ने किसको ज्वाइन किया? इंडियन नेशनल कांग्रेस को 1819 में ज्वाइन करा। और and he was very against of moderate ideology, है ना, बहुत अगेंस्ट जो मॉडरेट का तरीका था, ठीक है, कुछ भी चीजें करने का, तो जो भी वो इंडियन इंटरेस्ट के रिलेटेड करते थे उसके बिल्कुल खिलाफ थे। ये इन्होंने एक स्लोगन भी दिया था जब इन्होंने एनी बेसेंट के साथ मिलके होम रूल मूवमेंट स्टार्ट किया था। कौन सा जी? होम रूल मूवमेंट कब स्टार्ट किया था? 1916। वहां पे इन्होंने एक स्लोगन दिया था कि Swaraj is my birth right, Swaraj क्या है? मेरा बर्थ राइट है और इसको मैं लेके रहूंगा। मेरी बात आपको क्लियर हो रही? अब याद रखिएगा, इसी होम रूल मूवमेंट में इन्होंने दो पेपर स्टार्ट करे थे। दो पेपर्स के थ्रू ये होम रूल मूवमेंट को कैंपेन करते थे। एक था केसरी, जो लिखा था किसमें लैंग्वेज में? मराठी में, ठीक है, और एक था महारथ। कौन सा जी? महारथ, जो किसमें लिखा था? इंग्लिश में। दोस्तों ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीजें आपको नहीं भूलनी है, ठीक है। अब 1895 में इन्होंने स्टार्ट किया शिवाजी जयंती। दो फेस्टिवल इन्होंने स्टार्ट करा, एक शिवाजी जयंती स्टार्ट करा जो आज ए-, एक क्या है, महाराष्ट्र का सबसे प्रोमिनेंट फेस्टिवल है, मनाया जाता है। और एक इन्होंने स्टार्ट करा 1893 में, कौन सा फेस्टिवल? गणपति फेस्टिवल, ठीक है। कौन सा फेस्टिवल स्टार्ट किया? गणपति फेस्टिवल। और, और जो बी आर, सॉरी, जो बाल गंगाधर तिलक हैं, इन्होंने ही पहली बार बोला था कि स्टेट को डिवाइड करना चाहिए on the basis of language. State को ऑन द बेसिस ऑफ क्या करना चाहिए? लिंग्विस्टिक स्टेट में चाहिए, लैंग्वेज स्टेट में आपको क्या करना चाहिए, इसको बनाना चाहिए। याद रहेगा, मैंने काफी चीजें इसमें कवर की हैं तो आपको भूलना नहीं चाहिए ये, ठीक है। चलते हैं हम आगे। अब बोलते हैं कुका मूवमेंट, ठीक है। कुका मूवमेंट किसने ऑर्गेनाइज करवाई थी? तो थोड़ा सा कुका मूवमेंट के बारे में पहले हम थोड़ा सा जान लेते हैं। दोस्तों कुका मूवमेंट को नामधारी मूवमेंट भी बोलते थे। क्या बोलते थे? नामधारी मूवमेंट, जो इनिशियली स्टार्ट हुई थी क्या करने के लिए? रिलीजियस प्यूरिफिकेशन के ऑब्जेक्टिव से स्टार्ट हुई थी। अब किस, कौन से रिलीजियस को, रिलीजन को प्यूरिफाई करना है? वो सिखिज्म। किस रिलीजन को प्यूरिफाई करने की बात कर रहे थे ये? सिखिज्म को। और स्टार्ट किसने किया था? याद रखिएगा, उनका नाम था गुरु राम सिंह। तो मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर है दैट इज गुरु राम सिंह।
तो जो इनिशियली ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ था किसके रिलेटेड? प्यूरिफिकेशन के रिलेटेड, रिलीजियस प्यूरिफिकेशन के रिलेटेड। और आज ये जो नामधारी है ये एक सेक्ट है जो सिखिज्म का सेक्ट है, ठीक है, सिखिज्म का सेक्ट है। लेटर ऑन इन्होंने क्या किया, ये मूवमेंट चेंज हो गया और ये मूवमेंट क्या बन गया, टोटली क्या बन गया, रिवॉल्ट स्टार्ट कर दिया इस मूवमेंट ने। किसके खिलाफ? फॉरेन पावर्स के खिलाफ। फॉरेन पावर्स कौन सी हो गई? ब्रिटिशर्स के खिलाफ। और यही मूवमेंट क्या चाहता था, रिस्टोर करना चाहता था किसको? सिख रूल को वापस पंजाब में। तो फाइनली क्या किया, 1872 में, 1872 में गुरु राम सिंह को अरेस्ट किया और इनको एग्जाइल्ड कर दिया, कहां पे? रंगून भेज दिया इनको, ठीक है। और बोला जाता है कि मोर देन 42 जो मेंबर्स थे कुका के, उनको तोपों से उड़ा दिया गया था, ठीक है जी। चले हम आगे, इसका आंसर कौन सा है? ऑप्शन सी, याद रहेगा। चलते हैं हम दोस्तों आगे। अब आ गया बोलते हैं जो पागलपंथी रिबेलियन है, ठीक है, ठीक है, ये इनमें से कौन सी ट्राइब्स है? ये बेसिकली पागलपंथी रिबेलियन जो दोस्तों था ना, ये एक पेजेंट मूवमेंट था, ठीक है, पेजेंट मूवमेंट था। इसको हम अभी पढ़ेंगे, पहले पेजेंट मूवमेंट थे, बाद में इसको पेजेंट मूवमेंट बना दिया। तो ये कौन से, कौन से ट्राइब्स थी जो इसमें इंक्लूडेड थे? याद रखना ऑप्शन है बी, गारो के साथ साथ एक और ट्राइब थी, उसका नाम था हजोंग। अब ये पागलपंथी रिवॉल्ट कहां स्टार्ट हुआ था दोस्तों? याद रखना it was started in, it was started in Bengal, ठीक है। अब पागलपंथी जो है ये स्टार्ट किसने किया था? याद रखिएगा करीम शाह ने। किसने स्टार्ट किया था? करीम शाह ने, जो रिलीजियस ऑर्डर को वापस क्या करना चाहते थे, इंपोज करना चाहते थे। बाद में करीम शाह के जो बेटे थे जिनका नाम था Tipu Shah, T I P U, Tipu Shah, इन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ रिवॉल्ट कर दिया, ठीक है। क्यों रिवॉल्ट कर दिया और किसके साथ मिलके किया? गारो और हजोंग ट्राइब के साथ मिलके, क्योंकि वहां पे टैक्स बहुत ही ज्यादा लिया जा रहा था। तो फाइनली टीपू शाह को कैप्चर करा और पागलपंथी रिवॉल्ट क्या हो गया था, खत्म हो गया था, डेड हो गया था। चले हम दोस्तों आगे, तो इसका आंसर बी याद रहेगा ना। अब बोलते हैं कौन सा गवर्नमेंट का ऐसा एक्ट है इनमें से जिसने क्या किया था, पहली बार ग्रांट किया था 1 लाख रुपए किसके लिए, एजुकेशन के लिए, कहां पे, इंडिया में, इंडियंस के लिए। तो इसका जो आंसर दोस्तों रहेगा that is option B, charter act 1813। याद रखिएगा चार्टर एक्ट 1813 ही है जिसने क्या किया था, पहली बार 1 लाख रुपए इंडियन एजुकेशन के लिए क्या किया था भाई, ग्रांट किया था। उसके अलावा मैं चार्टर एक्ट 1813 के अलावा बताऊं तो इसमें एक और बहुत इंपॉर्टेंट जिसका नाम है वुड डिस्पैच 1854। तो याद रखिएगा वुड डिस्पैच को हम क्या बोलते थे, मैग्ना सॉरी वापस लिखता हूँ, वुड डिस्पैच को हम क्या बोलते थे? मैग्ना। क्वेश्चन आ सकता है कौन से एक्ट को हमने बोला था Magna Carta of Indian education, तो यह याद रखना वो कौन सा था? वुड्स डिस्पैच, जो किसके गवर्नर जनरलशिप के टाइम पे आया था? लॉर्ड डलहौजी। याद रहेगा, लॉर्ड डलहौजी। चले हम दोस्तों आगे, कोई टेंशन तो नहीं, चलते हैं जी। अब बोल रहे हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, बोल रहे हैं कि पहली वुमेन यूनिवर्सिटी जो मुंबई में एस्टैब्लिश हुई थी वो किसके एफर्ट्स के कारण क्या कहते हैं यूनिवर्सिटी एस्टैब्लिश हुई थी? तो इसका जो आंसर है दैट इज ऑप्शन बी, जिसका नाम मैंने क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, डी के कार्वे, जिनका पूरा नाम क्या था? धोंडो केशव कार्वे। बच्चा धोंडो केशव कार्वे को महर्षि कार्वे भी बोलते थे। क्या नाम था इनका? महर्षि कार्वे। और इसके अलावा इनको अन्ना, अन्ना ऐसे अगर आप मराठी में जाओगे तो बड़े भाई को बोलते, तो अन्ना कार्वे भी बोलते थे। दोस्तों इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले हुआ है वुमेन एजुकेशन में, याद रखिएगा। और डीके कार्वे को, ठीक है, इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भी मिला है 1958 में, जिसका नाम है भारत रत्न, ठीक है। और डीके कार्वे की 1962 में डेथ हो गई थी। He was very prominent educationist, ठीक है, जिसने वुमेन एजुकेशन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट दिया है, डीके कार्वे, याद रहेगा। चलते हैं हम दोस्तों आगे। बोल रहे हैं इनमें से कौन सी पर्सनैलिटी है जिन्होंने चितागोंग के स्पेलिंग गलत है, जी ओ एन जी आएगा, ठीक है, चितागोंग आर्मरी रेड ऑर्गेनाइज करी थी, तो ये याद रखना बहुत ही प्रोमिनेंट लीडर जो टीचर भी थे और जिनका जन्म कहाँ हुआ था बंगाल में, वो आज के टाइम पे कहाँ पे है, बांग्लादेश में, उनका नाम है सूर्य सेन। सूर्य सेन बेसिकली एक टीचर थे जिन्होंने ब्रिटिश पावर को चैलेंज करने के लिए चितागोंग में एक आर्मरी थी जहाँ पे इन्होंने प्लान किया कि मैं यहाँ से क्या करूँ, इनके वेपन्स को लूटूंगा, तो इन्होंने आर्मी रेड ऑर्गेनाइज करी, ठीक है। एटीन्थ अप्रैल को इन्होंने आर्मरी रेड ऑर्गेनाइज करी थी 1930 को, लेकिन फाइनली ये पकड़े गए और 1934 को इनको हैंग कर दिया गया। और दोस्तों जब इनको हैंग किया था, he was only 39 years of age, his age was 39 years. तो बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं इम्पॉर्टेंट रोल प्ले हुए हैं बहुत सारे लीडर्स के हमें आज़ादी दिलवाने में, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे। बोलते हैं फर्स्ट पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन जो इंडिया में 1838 में एस्टैब्लिश हुई थी उसका नाम क्या है? तो याद रखिएगा इसमें जो ऑप्शन है that is जमींदारी एसोसिएशन जो 1838 में बनी थी, जिसका बाद में नाम क्या पड़ गया था? लैंड होल्डर सोसाइटी। क्या नाम पड़ गया था? लैंड होल्डर सोसाइटी, जो बेसिकली जमींदार के इंटरेस्ट को ब्रिटिशर्स के आगे रखती थी। ठीक है जी, तो फर्स्ट पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन कौन सी थे? याद रखिएगा आप, that was जमींदारी एसोसिएशन। अब दोस्तों बोल रहे हैं सत्यार्थ प्रकाश जो एक सेक्रेड बुक थी वो कौन से समाज, इनमें से कौन से समाज की बुक थी? तो याद रखिएगा उसका नाम था आर्य समाज, जो 1875 में किसने स्टार्ट किया था, मैंने पहले भी डिस्कस कर लिया, स्वामी दयानंद। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि who was known as Martin Luther, Martin Luther of India. तो उसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? उसका आंसर रहेगा स्वामी दयानंद। ठीक है, स्वामी दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश के अलावा और भी बुक्स लिखी थी, जिस बुक का नाम था वेद भाषा भूमिका, भाषा भूमिका और वेद भाष्य, वेद भाषा भूमिका और वेद भाष्य, ये दो बुक्स भी इन्होंने लिखी थी। स्वामी दयानंद ने ही एक स्लोगन दिया था, go back to the Vedas, go back to the Vedas. याद रहेगा दोस्तों। तो आज के लिए इतने ही MCQs। I hope कि आपको ये पसंद आएंगे। बहुत डिटेल में मैंने डिस्कस किया है। आगे आने वाले टाइम पे आपको और ज़्यादा MCQs मिलेंगे हर डिफरेंट टॉपिक्स में, और टेंशन नहीं लीजिए, क्वालिटी एजुकेशन मेंटेन रहेगी और आपका सिलेबस कंप्लीट करवाना हमारा काम है। आप बस हमें सपोर्ट करते रहिए, हमारी वीडियोस को देखते रहिए। Thank you so much guys, thank you so much.